मैं फ्रेंद्स कैसे हूँ आप मैं लगा के बताऊंगा कि आपको के लगाना कैसे है आप चाहे तो इसको राथ बर लगाके सुबहें या अगर दिन में अप्लाइख कर रहे हैं तो आप 2 या 3 घंटे लगा के बाद में hair wash कर लीजिए अपना कोई भी shampoo conditioner यूज़ कर लीजिए तो friends अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो please मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए तो चलिए friends आज की वीडियो स्चार्ट करते हैं तो friends इस oil को बनाने के लिए हमें चाहिए नारियल तेल और अलो वीरा फ्रेश अलो वीरा आलो वीरा को साइड से कट करने है और इसके चोटे-चोटे पीस करने है यह देखिए ऐसे आपने चोटे-चोटे पीस करने थोड़ा सी आप इसे बनाईए अपनी नीड के अकॉर्डिंग आप इसे वान विग के लिए बना के स्चोर कर सकते हैं अब आपको एलो वीरा को नारियल तेल में एड़ कर देना है और इसे अच्छी तरह से गरम होने देना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है अच्छी तरह से इसे गरम होने देना है ये देखिए अब इसका कलर चेंच ओ गया और एलो वीरा जो है अच्छी तरह से पक चुकी है अब हमें गैस को बंद करके रख देने और इसे ठंडा होने देना है अब मैंने प्याज को ग्राइंड कर लिया और इसका रस निकाल लिया और तीन चार गंटे तक मेरा नारिल का तेल जो है वो ठंडा हो गया था तो मैंने इसमें प्याज का रस एड़ किया और दो विटिमिन ए के कैपसूल एड़ किये है अब आपको इसे चान लेना है इस ओईल को चान लेना है और इसे किसी भी कंटेनर में स्टोर करके रख लेना है मैंने अपनी नारिल बोटल में ही इसे स्टोर कर लिया था आप इसे लगाईए आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे तो फ्रेंड्स आपको नारिल का तेल अपलाई करना है अपनी स्केल्प पे अच्छी तरह से इसे लगाईए और बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से दीरे दीरे मसाज कीजिए मैंने यहापे वीडियो को थोड़ा सा फास्ट मोड पे लगाया इसलिए आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत ज़्यादा फास्ट लगा रही हूँ बट मैंने बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से लगाया था स्केल्प पे लगाना है लेंथ पे लगाना है अगर आप इसे नाइट में अपलाई कर रहे हैं तो आप एज़ इस सो जाईए आपके बाल सिल्की हो जाएंगे लेंथ ही हो जाएंगे अच्छी तरह से मसाज करनी है फिंगर से लेंथ पे भी आपने इसे अपलाई करना है वीक में टू टाइमस आप इसे लगाईए आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे तो चलिए फ्रेंड्स अब मैं आपको मिलती हो अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ अब तब के लिए थैंक्यू बाई